हेलो दोस्तों, मैं बबलू कुमार और आपके अपने चैनल BK technology में आपका स्वागत है। दोस्तों, अगर आप एक पीएफ मेंबर हैं और आप किसी कंपनी में जॉब करते हैं और इससे पहले आप किसी और कंपनी में जॉब करते थे और आप उस कंपनी का पीएफ का पैसा और पेंशन का पैसा अपने अकाउंट में ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको Resign देना होता है। तो दोस्तों, अब आपका उस कंपनी से कोई कॉन्टैक्ट नहीं है, किसी से कोई कॉन्टैक्ट नहीं है, लेकिन आप अपने पीएफ का पैसा और पेंशन का पैसा पूरा विड्रॉल करना चाहते हैं तो उसके लिए आपका Resign देना बहुत ही ज़रूरी है। तो दोस्तों, अब आपको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। आज की इस वीडियो में मैं आपको पूरा कंप्लीट प्रोसेस बताऊंगा कि किस तरीके से आप अपने एंड्रॉयड स्मार्टफोन से घर बैठे आप अपने pf me resign दे सकते हैं, किस तरीके से Resign दिया जाता है, पूरा कंप्लीट लेटेस्ट प्रोसेस मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। अगर आप भी अपनी pf me resign देना चाहते हैं तो वीडियो को कम्प्लीटली आपको पूरा देखना होगा। अगर आप चैनल पर बिल्कुल नए हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन का बटन दबा दें ताकि आने वाली हमारी कोई भी नई वीडियो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके मोबाइल पे आपको मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको कोई भी एक ब्राउज़र को ओपन करना है और गूगल के टेक्स्ट बार में आपको टाइप करना है EPFO। जैसे आप इसे टाइप करोगे तो इसकी ऑफिशियल वेबसाइट आपको शुरू में मिल जाएगी। आपको इसी पहले वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना होगा। अब आपके सामने एक नया इंटरफेस ओपन होगा। आपको यहाँ पे एक ऑप्शन आपको मिलेगा online claim member account transfer, आपको इस पर क्लिक करना होगा। अब आपके सामने इस पेज को लॉगिन करने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पे अपना यूएन नंबर एंटर करना है। यूएन नंबर यानी अपना पीएफ नंबर आपको यहाँ एंटर करना है। उसके बाद नीचे आपको अपना पासवर्ड एंटर करना है, ये कैप्चर सेम यहाँ फिल करना है और साइन इन पे आपको ओके करना है। अब आप अपने पीएफ के पेज पे इस तरीके से लॉगिन हो जाएंगे। सबसे पहले आपको यहाँ पे एक व्यू का ऑप्शन मिलता है, आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको नीचे आना और यहाँ पे आपको सर्विस हिस्ट्री का ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। सर्विस हिस्ट्री पे क्लिक करने के बाद आपके सामने देखिए ये पेज ओपन होगा। तो आपकी मेंबर आईडी यहाँ पे शो कराएगी, जितनी भी कंपनी में आपने काम किया वो सारी मेंबर आईडी आपको यहाँ दिखाएगी। देखिए आपको शुरू में एक ऑप्शन मिल रहा है, जैसे कि हमारी मेंबर आईडी है पीवीसी। आप देखेंगे तो यहाँ पे देखेंगे पीवीसी का चौदह एक दो हज़ार अट्ठारह तक हमारा लास्ट पीएफ कटा है। उसके बाद हमारा यहाँ पे ना आपको Resign दिखा रहा है, देखिए not available, और यहाँ पे देखिए चौदह एक दो हज़ार अट्ठारह नॉट, यहाँ पे देखेंगे not available. तो देखिए हमारे इस वाली कंपनी में अभी Resign नहीं हुआ। नीचे वाला देखेंगे तो सेकंड ऑप्शन पे हमको एक और कंपनी आपको यहाँ दिखेगी। तो देखिए KDML company का देखिए यहाँ पे आपको देख सकते हैं कि एक नौ दो हज़ार बीस को हमारा लास्ट पीएफ कटा था। इकतीस दस दो हज़ार बीस को हमने यहाँ पे Resign दे दिया। एक नौ दो हज़ार बीस यहाँ पे हमारा लास्ट पीएफ कट रहा और इकतीस दस दो हज़ार बीस को हमारा यहाँ पे Resign दे दिया। तो ऊपर वाले में आप देखेंगे यहाँ पे आपको not available दिखा रहा है, not available यानी इस वाले पीएफ मेंबर आईडी में हमने Resign नहीं दिया। सेकंड वाले पे हमने देख सकते हैं यहाँ पे लास्ट तक आपको Resign का ऑप्शन दिखा रहा है। तो हमें ऊपर वाले को हमें Resign देना है, किस तरीके से देना है देखिए। सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको मैनेज वाला ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है और नीचे आएंगे तो मार्क एग्जिट का ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है।
मार्क एग्जिट पे क्लिक करने के बाद देखिए आपके सामने एक ही नया इंटरफेस ओपन होगा। तो सबसे पहले आपको नीचे से दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारी जो कंपनी थी के डी एम एल, इस कंपनी का हमने Resign दिखा रखा है। देखिए 31 अक्टूबर 2020 को हमारे यहाँ पे Resign शो करा दिया। अब हमें अपनी पहले वाली कंपनी का हमें Resign देना, जो आप देख सकते थे पी वी सी का। तो उसके लिए हमें क्या करना है, देखिए आपको ऊपर एक ऑप्शन मिलेगा। अगर आपने जिस कंपनी में Resign नहीं दिया है तो आपको यहाँ पर सिलेक्ट सर्विस का आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा। देखिए जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद देखिए हमारी जिस कंपनी का हमने के डी एम एल का हमने Resign दे दिया था वो कंपनी आपको यहाँ शो नहीं कराएगी। मतलब जिस कंपनी का आपने Resign दे दिया वो कंपनी आपको यहाँ नहीं शो नहीं कराएगी। जैसे हमने इस कंपनी का हमने Resign नहीं दिया तो इसे Resign देने के लिए हमें देखिए यहाँ पे कोने पे हमें ऑप्शन मिलेगा, हमें यहाँ पे टिक करना है। टिक करने के बाद कैसे हम आपके सामने ये पेज ओपन हो जाएगा। हम देखिए अब नीचे की साइड आना है। नीचे आएंगे तो सबसे पहले आपको सिलेक्ट डेट ऑफ एग्जिट का ऑप्शन मिलता है। तो नीचे आपको एक सिलेक्ट का ऑप्शन मिलता है, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये कैलेंडर का ऑप्शन आपको मिलेगा। आपको यहाँ से किसी एक डेट को सिलेक्ट करना है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं you can select date any, कोई भी डेट यहाँ से आपको सिलेक्ट कर सकते हैं। लेकिन आपका पीएफ जो कटा है उसके दो मंथ बाद ही आप अपने यहाँ से pf me resign देंगे, तो उसकी डेट आपको यहाँ से सिलेक्ट करना है। यानी आप यहाँ से किसी भी डेट को सिलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन दो पीएफ के कट पीएफ बंद हो जाने के दो महीने बाद आपको यहाँ से किसी एक डेट को सिलेक्ट करना है। जैसे कि हम यहाँ पर लास्ट वाली डेट को सिलेक्ट करते हैं थर्टी वन। जैसे हम थर्टी वन पे क्लिक करेंगे तो आपको नीचे एक और ऑप्शन आपको मिलेगा रीसिलेक्ट डेट ऑफ एग्जिट। तो जो डेट आपने यहाँ सिलेक्ट करी है उसी तरह आपको यहाँ सिलेक्ट पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद उसी तरीके से ये कैलेंडर ऑप्शन आपके सामने ओपन हो जाएगा। उसी तरीके से आपको जो डेट आपने वहाँ सेलेक्ट करी है उसी डेट को आपको यहाँ से सेलेक्ट करना है। जैसे हमने एक थर्टी वन सेलेक्ट किया था, थर्टी वन ही यहाँ पे सिलेक्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप देखेंगे दोनों बॉक्स यहाँ पे ग्रीन कलर के ऑप्शन आपको शो करा देंगे। तो अब आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद आपको सिलेक्ट रीज़न ऑफ एग्जिट आपको नीचे मिलेगा, आपको यहाँ सिलेक्ट पे आपको क्लिक करना है। तो देखिए सिलेक्ट रीज़न पे क्लिक करने के बाद आपके सामने रीज़न के ऑप्शन आपको मिल जाएंगे। तो आपको अपने pf me resign देने के लिए आपको यहाँ से किसी एक को रीज़न आपको सिलेक्ट करना है। जैसे आपको रिटायरमेंट, दोस्तों मैं आपको बता दूं सबसे नीचे आपको एक रीज़न मिलता है अदर रीज़न, तो आपको यही वाला ऑप्शन आपको क्लिक करना है। आपको इस कोने पर क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने तो दोस्तों आपको थोड़ा नीचे की साइड आना, चेक बॉक्स का आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। तो यहाँ पे आपको क्लिक जब भी करें पहले आप यहाँ पे पढ़ लें जो भी आपको यहाँ पे लिखा है। तो दोस्तों आपका आधार से लिंक मोबाइल नंबर आपका यहाँ पे होना चाहिए और वन टाइम ओटीपी आपके मोबाइल पे आएगा जो आपके आधार से लिंक है। जैसे आप यहाँ पे चेक बॉक्स पे क्लिक करेंगे उसके बाद आपको नीचे आना है और आपको नीचे एक ऑप्शन मिलेगा रिक्वेस्ट ओटीपी, आपको इस पर क्लिक करना है। आपके आधार से लिंक मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी भेजा जाएगा। रिक्वेस्ट ओटीपी क्लिक करने के बाद आपके सामने पॉपअप ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे कोई पूछ रहा है कि आपने जितनी भी डिटेल भरी है वो बिल्कुल सही है, तो आपको सही है तो आपको यस का ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। अब आपके आधार से लिंक मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा, तो उस ओटीपी को आपको नीचे आना है और ये ओटीपी का ऑप्शन मिलता है, आपको यहाँ पे एंटर करना है। सिक्स अंकों का आपका ओटीपी आएगा, इस पर आपको एंटर कर देना है और नीचे की साइड आपको और I have का आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पर सिंपली टिक कर देना है। जैसे आप यहाँ टिक करेंगे तो नीचे की साइड आप देखेंगे आपको एक सबमिट का ऑप्शन मिलेगा, आपको सबमिट पे आपको ओके करना है। सबमिट पे ओके करने के बाद आपके सामने ये फिर से आप ओपन हो जाएगा। अब आपको ये पूछ रहा है कि आप बिल्कुल तैयार हैं आप अपने pf me resign देने के लिए, तो आपको अपडेट का ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। अब आपके सामने कुछ इस तरीके से ये प्रोसेसिंग लेकर रिक्वेस्ट सबमिट के लिए भेजा जा रहा है। तो अब आप देख सकते हैं हमारा जो Resign का ऑप्शन है, डेट हमारी अपडेट सक्सेसफुली इस तरीके से हो गई है। तो इस तरीके से आप अपने pf में Resign दे सकते हैं। तो इस तरीके से आप भी अपने pf में Resign दे सकते हैं। तो दोस्तों अब मैं आपको लाइव दिखा देता हूं कि हमारे Resign हुआ है नहीं, हुआ कि नहीं। तो उसके लिए हमें दोबारा से हमें व्यू का ऑप्शन मिलेगा, हमें इस पर क्लिक करना है और उसके बाद हमें सर्विस हिस्ट्री पे हमें फिर से क्लिक करना है और उसके बाद आप देखेंगे जिस कंपनी का हमने अभी Resign दिया है वो यहाँ पे शो करा रहा है या नहीं। तो आप देखेंगे जो हमने अभी अपनी कंपनी का Resign दिया है पीवीसी का, तो अभी जो हमने डेट सिलेक्ट करी थी उनतीस पाँच दो हज़ार अट्ठारह, तो आप देखेंगे यहाँ पर भी उनतीस पाँच दो हज़ार अट्ठारह आपको यहाँ शो करा रहा है, यानी हमारा यहाँ पे Resign हो चुका है। तो आप इस तरीके से आप अपनी pf me resign दे सकते हैं।
तो मुझे उम्मीद है दोस्तों कि आपको हमारी वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना और मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं दोस्तों प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना और बेल आइकन का बटन दबा देना ताकि ऐसे आने वाली और भी नई वीडियो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके मोबाइल पर आपको मिल सके।